Brought to you by ITC Sunrise मसाले, स्वाद बिहार का।
बिहार तक के खास प्रोग्राम मामला गर्म है में आप लोगों का स्वागत है। और देखिए, हमारे साथ मामला गर्म है के प्रोग्राम में आज दो दो सीनियर जर्नलिस्ट मौजूद हैं, अरुण पांडे सर और रवि उपाध्याय सर। सबसे पहले तो आप दोनों का स्वागत है।
धन्यवाद आपको भी।
सर, आपका भी स्वागत है।
जी, थैंक यू.
देखिए, मामला गर्म यानी कि मामला गर्म इस प्रोग्राम में हम हर वीक, हर शुक्रवार शाम सात बजे उन मुद्दों पर बातचीत करते हैं जिसको लेकर के बिहार में मामला गर्म होता है। ये आज हमारा आप ये पहला एपिसोड देख रहे हैं और आज हम बात करेंगे ज़मीन सर्वे को लेकर के। पिछले कुछ महीनों से ज़मीन सर्वे का काम बिहार में चल रहा है। बिहार सरकार के राजस्व विभाग ने इस कार्य को की शुरुआत की और उसके बाद से अब जैसे ही सर्वे का काम धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है, ये मामला गर्म हो रहा है क्योंकि लोगों में कोहराम मचा है। लोग काम धाम छोड़ अब ज़मीन सर्वे में लग गए हैं, अपने अपने खेत खलिहान को लेकर के कागज बटोरने में लग गए हैं। अब इसको लेकर के इसका क्या इम्पैक्ट पड़ सकता है, क्या आ, कुछ होने वाला है, सरकार पर इसका क्या असर पड़ सकता है, इन तमाम मुद्दों पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ दोनों सीनियर जर्नलिस्ट हम एक एक करके दोनों की राय जो है वो जानने की कोशिश करेंगे। सर, आ, मामला तो गर्म है ही जमीन सर्वे को लेकर के, क्या लग रहा है इसका इम्पैक्ट बिहार की राजनीति पर कितना पड़ रहा है इन दिनों?
नहीं ना, अभी तो राजनीति पर प्रभाव अभी तो नहीं पड़ रहा है। अभी जनता तबाह है, कहिए जनता बहुत परेशानी में है।
हम्म,
पूरे बिहार में कोहराम मचा हुआ है, इसलिए ये कोहराम मचा है कि बिहार में 1800 ये 1919 में यहाँ सर्वे हुआ था अंग्रेजी हुकूमत में, उसके बाद सर्वे नहीं हुआ।
हम्म, हम्म,
ये सर्वे का मतलब होता है कि किस ज़मीन का, किस प्लॉट का मालिक कौन है, इसको खतियान बोलते हैं।
हम्म,
तो खतियान में यही दर्ज होता है कि ये अमुक प्लॉट है, इसका मालिक कौन है, उसका पूरा विवरण होता है उस प्लॉट का कि इसका खाता नंबर, खेसरा नंबर, तौजी नंबर, ये सब कुछ उल्लेख होता है।
हम्म,
तो ये अठारह सौ उन्नीस सौ नब्बे के बाद
हम्म,
नहीं, अठारह सौ नब्बे के बाद जनगणना ये सर्वे नहीं हुआ।
हम्म,
इसके बाद आज़ादी मिली, मतलब आज़ादी के बाद तो दो बार, एक बार जमींदारी उन्मूलन के बाद और उसके बाद भी एक बार, जिसको कहते हैं कि चुने हुए इलाकों में सर्वे हुआ, जिसको कहते हैं रिविजनल सर्वे।
हम्म, हम्म,
लेकिन जिस ढंग का सर्वे अभी नीतीश कुमार ने अपने चुनाव, जो अगले साल नवंबर 2025 में चुनाव होंगे, उसके पहले तय किया कि भाई ये ज़मीन विवाद के ही कारण बिहार में अधिक हिंसा की घटना होती है, हत्या की घटना होती है, और बिहार में ये भूमि संघर्ष को लेकर देश के इतिहास में ये बिहार का भूमि संघर्ष एक अपनी जगह रहा है।
हम्म,
तो इस सबको अस्थायी निदान के रूप में थोड़ा Nitish कुमार में इतिहास पुरुष बनने का कहिए कि जो कोई काम करें वो फिर कोई ये दूसरा नहीं किया हो, एक ललक होती है, एक अच्छी बात है। तो ये सर्वे को लेकर जो उनका ध्येय और उद्देश्य है, इसको मैं बुरा नहीं मानता हूँ। बिहार में तो 20 जिलों में ये 20 में ही 2020 से ये सर्वे का काम शुरू किया गया था, लेकिन कोई आधी उधी आधी अधूरी तैयारी, राजस्व भूमि सुधार विभाग में न अमीन है न सर्वेयर है, मने बंदोबस्त पदाधिकारी है, और इस तरह से कर्मियों की अधिकारियों की ही कमी रही। यहाँ तक कि बिहार में 534 अंचल है। यही अंचल जो होता है रेवेन्यू डिपार्टमेंट का सबसे नीचे का प्रशासन होता है, तो अंचलाधिकारी के पोस्ट खाली रहते थे। बिहार में तो पहले तो अंचलाधिकारी बिहार प्रशासनिक सेवा के अधिकारी होते थे, तो अधिकारियों की कमी के कारण कहीं बीडीओ सीओ काम देख रहा है, मतलब उस तरह से जितनी प्राथमिकता चाहिए थी अंचल प्रशासन को नहीं मिली। Nitish सरकार ने इसको भी बाइफरकेट किया कि नहीं, अब अंचल कार्यालयों में हम बिहार राजस्व सेवा करके एक नया कैडर बनाया, और उससे हुआ कि हम सर्किल इंस्पेक्टर बहाल होंगे, अंचलाधिकारी बहाल होंगे। चलिए, ये तो एक बात दिन की बात है। अभी पिछले अगस्त महीने से नीतीश जी ने ये कहा कि भाई ये सर्वे का काम जुलाई तक, जुलाई 2025 तक पूरा हो जाना चाहिए।
पच्चीस तक, मतलब चुनाव से पहले इसको पूरा करेंगे।
और ब्रजेश मल्होत्रा जो कभी राजस्व भूमि सुधार के अपर मुख्य सचिव हुआ करते थे, ये उन्हीं कोई काम पहले कहा कि इसको करवाइए। काम बड़ी धीमी रही, यहाँ तक कि चीफ सेक्रेटरी जब बने ब्रजेश मल्होत्रा तब भी मुख्यमंत्री ने बहुत जोर डाला। इसके बाद जब चीफ सेक्रेटरी हो गए ब्रजेश मल्होत्रा रेवेन्यू डिपार्टमेंट से, तो इस काम को थोड़ा गति बढ़वाया उन्होंने। और तब तक फिर मुख्यमंत्री ने इसकी समीक्षा करके कहा कि पूरा बिहार का कर दीजिए। तो 20 जिलों में आधा अधूरा काम कहीं पूरा नहीं हुआ था। अब सभी अड़तीस जिलों में ये काम पूरा हो गया। पहले तो जो 20 जिला में शुरू किया गया था, एक एक अंचल में वो आपको तीन तीन शिविर ऑफिस लगा था। अंचल कार्यालय के अलावा भी उसके लेकर भी लॉ एंड ऑर्डर का प्रॉब्लम हो गया। उसमें तो अंचल में जो सर्वे का काम है उसमें महिला अधिकारी, महिला कर्मी भी होती थी। बहुत जगह लॉ एंड ऑर्डर का बहुत जगह मारपीट भी कर दिया लोगों ने, नाना प्रकार की शिकायत होती है। अब इस बार हुआ कि नहीं नहीं, सभी अंचल कार्यालय में, मतलब पाँच सौ चौंतीस अंचल कार्य ऑफिस हैं, तो वहीं आपका वो सरकारी बिल्डिंग में ही आप उसको शिविर जो है अभी आपका सर्वे वाला, इसका कैंप ऑफिस बनना चाहिए। सब जगह सहायक बंदोबस्त अधिकारी, उसके नज़दीक अमीन, ये सब अभी नियोजन पर सब बहाल कर कर के भी किया गया है। अब अब हालत यह है कि पहले तो ज़मीन का विवाद हो तो अब सरकारी अमीने नहीं मिलता था। अब सीओ के यहाँ दरखास्त दीजिए नापी कराने के लिए तो अमीन ही नहीं है।
अब एक एक अमीन तीन तीन चार चार अंचल का काम सरकारी अमीन न नापेगा। इस सारी कमी थी मतलब कुल मिला जुला कर इसके बाद भारत सरकार ने भी एक योजना शुरू की पूरे देश भर में कि लैंड रिकॉर्ड का हम डिजिटाइजेशन करावेंगे, अपडेट करेंगे। तो बिहार में वो काम हुआ है। अब इसके बाद शुरू किया सरकार ने कि हम रजिस्ट्रेशन भी करा देंगे ऑनलाइन तो Mutation ऑनलाइन करा देने कहने भर की राज रेवेन्यू प्रशासन महकमा न है, भ्रष्टाचार में आकंठ डूबा है, इससे लोग तबाह परेशान पहले से हैं। Mutation जो है उसके लिए आप रजिस्ट्री करा लिए तो साल छः महीना आप दौड़ रहे हैं, पच्चीस पचास हज़ार रुपया मांग रहा है, वो नहीं होता था। ये सब तरह की शिकायत थी, ये सब मंत्री तक इसको स्वीकार करते रहे। अब इधर जो अगस्त से बिहार में सर्वे का काम शुरू हुआ तो उसमें सर्वे के काम में सरकार ने कहा कि भाई आपको तीन फॉर्मा प्रपत्र बनाया और उसमें कहा कि देखिए सबको स्व घोषित करना है, अपने आप घोषित कीजिए, फॉर्म भरिए, अपना नाम भरिए, पिता का नाम भरिए, आधार कार्ड नंबर दीजिए और उसमें जो आपकी ज़मीन है उसका खाता, खेसरा, तौजी नंबर, खतियान, आपके पास ही ज़मीन कैसे है, सब कुछ दीजिए।
land survey जी।
अभी सर्वे का काम शुरू हुआ है, इसमें बहुत सारा लोग को कई पीढ़ी से उसका रसीदें नहीं कट रहा है। आप आपस में बांट लिया, कागज़ नहीं बना था, तो हुआ कि नहीं सबको जो सर्वे होगा तो आपको वंशावली बनाइए। अब ये वंशावली खोजने लगे लोग, खतियान खोजने लगे, नक्शा खोजने लगे। इसके पहले नीतीश गवर्नमेंट ने हवाई जहाज़ से बहुत स्ट्रांग कैमरा लगा करके पूरे बिहार एरियल सर्वे कराया गया।
मतलब एरियल सर्वे।
अब पूरे बिहार में जितना प्लॉट है ना, उसका उसी हिसाब से सरकार नक्शा बनवा रही है, सब में नंबरिंग दिया है। अभी वो भी संपूर्णता में आप कहिए कि सरकार ये करवा चुकी है, अभी वो नक्शा उस हिसाब से जहाँ से वो हो रहा है सर्वे ना, तो पहले तो सरकारी अधिकारी के पास चाहिए ना। अब वो सब नक्शा खोज रहे हैं लोग। अब गुलजार बाग जो यहाँ गवर्नमेंट प्रेस है उसकी भी हालत पहले से बुरी रही है। यहाँ तो हर काम जिसको कहिए ना, जहाँ हाथ डालिए सरकार का चीज़ है, सब जगह बीमार हो रहा है। अब काम बिना इसको कहते हैं व्यापक तैयारी किए हुए, जितना ही संवेदनशील मुद्दा था उस सबसे तैयारी नहीं हुई। अब शुरू करा दिया सरकार ने। अब सभी अंचल कार्यालयों में हजारों हजार की भीड़ जुट रही है। अब लोग वहाँ, सरकार तो कह रही है कि आप स्वघोषित घोषणा कीजिए, ये सब दस्तावेज लाइए कि आपको जो ज़मीन कैसे ज़मीन मिली, नहीं है तो भी लिखिए कि हाँ हम इतना साल से कब्जे में हैं, आपको ये दान में मिला है, बंटवारे में मिला है, ज़मीन बदले हैं, कैसे मिला है। ये सब तरह से अब जब सब सर्वे का काम जब शुरू हो गया, ये कागज़ मांग रहा है और सब जगह वो अब दलाल का भी चक्कर हो गया है। अब नीतीश जी तो हाँ पूरे बिहार में ये परेशानी हो रही है।
मतलब दलाल एक्टिव हो गया।
तो सर्वे का काम का मुख्यमंत्री का ध्येय उद्देश्य अच्छा है, लेकिन तंत्र वही है, जहाँ तंत्र लगाइए, जैसे बिहार में शराबबंदी है तो सारी जगह शराब होम डिलीवरी हो रही है।
मतलब ये तरीका सही नहीं है मतलब एग्जैक्ट।
हाँ माने जो पूरी तैयारी होती है और इसमें पारदर्शी व्यवस्था होती। अब कम मैं देख रहा था पिछले अप्रैल महीने से या उसके पहले भी ये जो खास करके जो विभाग है रेवेन्यू डिपार्टमेंट में जो ये काम दे, दे, देखने वाला विभाग है उसकी समीक्षात्मक बैठक में क्या चर्चा हुई? अधिकारी आकर क्या बोल रहे हैं? अब सरकार के पास अभी सरकारी ज़मीन कितनी है? कितना कब्जे में है किसी का अनधिकृत कब्जे में है ये भी नहीं मालूम है। अब वो लोग कागज़ चले हैं वहाँ शिविर लगाए तो रेलवे की कितनी ज़मीन है सड़क की कितनी ज़मीन है सरकार के पास अभी सब सब उसका डॉक्यूमेंट अवेलेबल नहीं हो रहा है। जैसा कहीं रेल की तो बहुत ज़मीन ना है।
चलिए हम आपके पास फिर से
एक मिनट इसमें और भी बता देते हैं। तो कुल मिला जुला कर ये सब कुछ करते हुए सरकार ने अभी तय कर दिया कि आप इसको सर्वे का काम पूरा कीजिए। अब इस सर्वे का काम पूरा होगा कैसे? और इसको इस समय कम है, इतने कम समय में मुझे लगता है कि नहीं। और यही कारण है कि इसके कारण इसी तरह का सर्वे कराया गया था तेलंगाना में और आंध्रा में।
आंध्रा में।
इसी चक्कर में वहाँ की सत्ता चली गई। अब नीतीश कुमार ने चुनावी साल में ये बिरनी के खोता को छेड़ना मैं मान रहा हूँ। जिस तरह से लोगों में क्षोभ अभी दिख रहा है कि कहीं इनके लेने के देने न पड़ जाए, ये मेरी समझ तो यही दिख रही है।
चलिए सर मैं आपके पास फिर लौटूँगा। जिस तरीके से अरुण पांडे सर कह रहे हैं कि चुनावी साल में ये रिस्क लेना है, बिरनी के खोता में हाथ डालने जैसा है, तेलंगाना और आंध्रा का भी एग्जाम्पल उन्होंने दिया। सामने नीतीश कुमार के लिए प्रशांत किशोर एक बड़ी चुनौती भी बन रहे हैं। तो क्या ऐसे में जहां तेजस्वी यादव खुद एक्टिव हैं और प्रशांत किशोर चुनाव लड़ रहे हैं, नीतीश कुमार को ज़्यादा मेहनत करना है, उन जगहों पर इस तरीके का land survey का डिसीजन लेना क्या लगता है, क्या राजनीतिक रूप से नीतीश कुमार को नुकसान होगा या फिर वो इतिहास पुरुष बन जाएंगे?
देखिए, कोई भी काम जब बड़ा काम सरकार करती है तो वो कुछ परेशानी आती है, लेकिन निश्चित रूप से ये पब्लिक से जुड़ा हुआ है। अब इससे पहले आप देखिए, सरकार जातीय गणना कराई तो जातीय गणना भी बहुत टफ काम था। लोग उस समय यही कहते थे कि नहीं होगा और इसमें भी मार पिटैया होगा, ये होगा, तमाम तरह की बात होती। स्मार्ट प्रीपेड मीटर की बात आई, वह भी हुआ। पूर्ण शराबबंदी के समय भी देखिए, ठीक है आज के समय में हम लोग दबी जुबान से या ये हम लोग ये तो, लेकिन जो डोमेस्टिक वायलेंस है शराबबंदी से यह तो खत्म हुआ। जो घर में जो दारू पी करके, शराब पी करके जो लोग घर में जो हेड ऑफ द फैमिली अगर निकल जाते थे, घर का वो कितना खराब स्थिति है वह तो बदला। और नागिन डांस नहीं होता। आप जो है सो यह सब चीज को आप मान लीजिए। देखिए कुछ कुछ अब इसको कैसे ट्रांस सरकार का राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग लगातार जो सो इस दिशा में मिशन मोड में काम कर रहा है। ठीक है, परेशानी हुई। अब जैसे अरुण पांडे जी ने कहा कि सरकार की पूरी तैयारी, हाँ निश्चित रूप से सरकार पूरी तैयारी करके अगर यदि इसको कहती तो यह निश्चित रूप से बेहतर होता। और देखिए आए दिन इसमें कुछ न कुछ संशोधन आपको देखने को मिल रहा है। आज देखिए फ्राइडे है, आज फ्राइडे है और आज जो है सो चार बजे से हर माने सप्ताह जो है सो आपको जूम मीटिंग की बात कही गई है और वह जूम मीटिंग आज चार बजे है और जिला भू अर्जन पदाधिकारी के साथ जो है सो साप्ताहिक बैठक जिला स्तर पर हो रही है। इसमें तमाम माने भूमि राजस्व विभाग के वरिष्ठ अधिकारी इसको जूम मीटिंग से जुड़ रहे हैं और देख रहे हैं क्या टेक्निकली प्रॉब्लम है। अब जैसे कई सारे टेक्निकल प्रॉब्लम तो आ रहे हैं, कब जैसे जमाबंदी को लेकर भी जैसे बहुत सारे आदेश आए हैं कि क्या आपको ऑनलाइन जमाबंदी में अगर यदि गलती गलती रहती है तो फिर आप ऑफलाइन भी जो है सो ये कर सकते हैं। माने ऑफलाइन ऑनलाइन भी अगर जी तो ऑनलाइन में आपका पोर्टल ही नहीं खुल रहा है, वेबसाइट ही नहीं खुल रहा है, लोग घंटे परेशान हो रहे हैं। अब जा रहे हैं जो कैंप शिविर कार्यालय में इस उमस भरी गर्मी में, वहाँ भी देखिए परेशानी तो टेक्निकली है, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है, लेकिन इससे आपको एक क्लिक में एक आप आंध्र प्रदेश ते, तेल, अब मान लीजिए अरुण पांडे जी के कोई परिवार के लोग बैठे हुए हैं बेंगलुरु में, तो वहां पर वो हैं, तो एक क्लिक में वो अपनी जमीन के बारे में जान जाएंगे। सरकार के देखिए पॉलिसी बेहतर है, लेकिन हाँ अब जैसे मान लीजिए कि कुछ जो सो जमीन है नदी के पेट में है, नदी का कुछ लंबे वर्ष के बाद हर नदी, कोई भी नदी अपना पार्ट इधर से उधर बदलती है, तो उसके पेट में जो है वह भी एक समस्या है कि उसका क्या होगा। देखिए समस्या तो अनेक है, समस्या का निदान जरूरी है और सरकार इस दिशा में निश्चित रूप से काम कर रही है और मिशन मोड में काम कर रही है। हम
देखिए, आपने अभी ऑनलाइन की बात की कि ऑनलाइन सब कुछ जो है वो अवेलेबल हो चुका है, लेकिन जो लोग पुराने लोग हैं जिनकी उम्र साठ से ज़्यादा है, जिनको जो आज के स्मार्टफोन से ताल्लुक़ नहीं रखते हैं, उन वो लोग क्या करेंगे?
देखिए वही टेक्निकल प्रॉब्लम तो प्रीपेड जो मीटर था, स्मार्ट मीटर के साथ में वो भी था, वह भी जो है सो देखिए ऑनलाइन ही आपको पेमेंट करना है, वो है ना, तो एक आपको वह फ्रेंडली होना पड़ेगा, समय के साथ बदलना पड़ेगा, नहीं बदलिएगा तो आप बहुत पीछे चले जाइएगा। वो इतनी बात तो तय है, लेकिन अब सरकार के लिए बात में अब जैसे कई जगह पर हम लोग देख रहे हैं इसका विरोध हो रहा है, अब सिवान में विरोध हो रहा है, मुजफ्फरपुर में विरोध हो रहा है, हर जगह लोग विरोध। अब तो अब माने हाईकोर्ट के पटना उच्च न्यायालय के कई अधिवक्ताओं ने भी इस तरह की बात कह दी है कि सरकार के पास ही, जो अरुण पांडे जी ने बात की ओर इशारा किया कि सरकार के पास फलना फलना जमीन, जैसे रेलवे की जमीन या भूदान की जमीन, या उसका भी पूरा जो है सो कंप्लीट फिगर नहीं है सरकार के पास, वो सरकार बताए सर, तो वहां पर पेंच है, तो सरकार इसको सॉर्ट आउट कर रही है। अब जो इसको जो वेबसाइट है, वेबसाइट को इसको स्ट्रांग बनाना पड़ेगा सो that कि अब घंटों बैठ करके आप अपना करेक्शन कर रहे हैं वो खुल नहीं रहा है। तो ये परेशानी है, इस परेशानी को निश्चित रूप से सरकार को देखना पड़ेगा और तभी जाकर के आम आवाम को सहूलियत मिल सकेगी।
चुनावी साल है, क्या लगता है चुनावी साल में Nitish कुमार के लिए ये जमीन सर्वे वरदान साबित होगा या फिर अभिशाप बन जाएगा उनके लिए?
देखिए, अब जैसे लोग तो यही कह रहे हैं कि यह इनके लिए परेशानी का सबब होगा। और देखिए, जनता की अदालत में जाना जाना है लोगों, कोई भी दल हो, वह जनता की अदालत में ही सर्वमान्य फैसला वहीं होता है, सब फैसला वहीं लिया जाता है। तो वह जनता अगर नाराज होगी तो निश्चित रूप से आपको इसका खामियाजा चुनाव के दौरान दिखाई पड़ेगा। तो ये बात तो दिखाई पड़ रही है कि अभी तो नाराजगी दिखाई पड़ रही है लोगों को। लोग देखिए, सबसे बड़ी बात है, आपको सहूलियत सब सरकार देना चाह रही है, आप उसको अब आप क्या सहूलियत चाहते हैं ये समझ में समझ में हमको नहीं आ रहा है कि आपको एक क्लिक में अगर यदि आपके जमीन के बारे में है, आप थोड़ा सा एफर्ट आप भी करिए ना। सरकार अगर दो कदम चल रही है तो तीन कदम आप भी चलिए, इतनी बात तो समझना पड़ेगा और तभी आप विकसित राज्य, विकसित प्रदेश बन सकेंगे। सिर्फ खाली क्रिटिसाइज कर देने से सरकार का, उसमें आप में बुद्धिजीवी हो, पत्रकार हो, वकील हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर, सबको इसमें तब जाकर के अन्य प्रदेश में क्यों है। अब देखिए, कैसे कहे कि दो स्टेट का की सरकार को इसमें चली गई, पूर्ण शराबबंदी का ही देखिए नतीजा था कि बंसीलाल की गवर्नमेंट हरियाणा में चली गई थी। तो यह सब देखिए, यह सब होता है, ये सब तो थोड़ा सा खामियाजा, लेकिन सरकार को थोड़ा सा स्ट्रिक्ट करना और बनना पड़ेगा।
चलिए, ऑनलाइन की बात हो रही है, जिस तरीके से रवि उपाध्याय सर भी कह रहे हैं कि एक क्लिक में सारे कागजात जो है अवेलेबल हो जाएंगे। सरकार भी बार बार ये कह रही है कि बहुत ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है, आप कुछ भी कागज अगर आपका खोया है वेबसाइट पर जाइए, आप ऐसे मिल जाएगा। लेकिन क्या ज़मीनी तौर पर ये हकीकत है कि लोग के पास जो कागज नहीं है उसके लिए लोग परेशान नहीं है, बस वो एक बटन दबाते हैं या फिर वेबसाइट पर जाते हैं उन्हें वो कागज मिल जाता है? क्या लग रहा है जो आपके पास फीडबैक आ रहा है?
नहीं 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 नहीं, देखिए अभी उपाध्याय जो बता रहे हैं, सरकार ने क्या सरल किया है। अब वो जिस दस्तावेज को आपने रजिस्ट्री कराया तो डिजिटाइजेशन हुआ है, लेकिन अब उसके लिए उसके आधार पर कोई Mutation के लिए यदि सर्किल ऑफिस में दरखास्त देते हैं, कहाँ Mutation हो रहा है वहाँ? वो तो जब वो जैसी ऑनलाइन करता है तो रिजेक्ट कर देता है, वो खुल ही नहीं रहा है, ये भी शिकायत है। कुल मिला जुला करके अभी तो है कि Mutation, अभी सर्वे पर बात हम कर रहे थे, रिकॉर्ड जो लैंड रिकॉर्ड सर्वे अभी जो जितना अपडेट हुआ है, अब मैंने आपसे बताया कि सर्वे का जो कैंप ऑफिस खुला है, वहाँ जो ऑफिस में स्टाफ से रखे गए उनके यहाँ दो बेसिक चीज़ है। एक तो उनके पास खतियान, जो पुराना खतियान है वो खतियान सुलभ हो, अभी हवाई सर्वेक्षण के बाद से जो नक्शा तैयार किया गया है वो नक्शा सुलभ हो, और तब जो लोग दावा कर रहे हैं, दावा करेंगे, जिसमें मैंने आपसे बताया कि तीन प्रपत्र है, एक में वंशावली देनी है, एक में वो ज़मीन के बारे में दावा करना है। अब देखिए जिसका, जिसके नाम से रसीद कट रहा है और और रैयत लाइव है, जिंदा है, उसको बहुत परेशानी नहीं है जो सरकार कह रही है। ये परेशानी ज़्यादा उन लोगों को हो रही है कि खतियान जो आपको जैसे कहा कि खतियान कब हुआ था, आज नहीं हुआ था ये खतियान 1890 की बात कर रहे हैं। अब उस समय खतियान के बाद कितना उस ज़मीन का मालिक बदल गया, ज़मीन का नेचर बदल गया। आपने ठीक ही कहा उपाध्याय जी ने, ये तो सिर्फ नदी में जो जैसे वो गंग शिकस्त की बात कर रहे हैं, दियारा की ज़मीन, अब टोपो लैंड है, बहुत सारा एरिया में उस ज़मीन का कुछ दूसरा नाम है। अब वो जो कहीं कहीं जो समस्या पर ये मैं देख रहा था, ये सारी चीज़ जो अभी डिपार्टमेंट ने जो रिव्यू मीटिंग की, उसमें सारे बंदोबस्त पदाधिकारियों ने अपनी अपनी समस्या रखी। जब 20 जिलों का ही काम हो रहा था और जितनी समस्या सामने रखी, क्या उसका निदान हो गया? अभी सारे कैंप ऑफिस जैसे बताते हैं, इसमें भी सरकार आंध्रा और तेलंगाना की जो बात किए थे, एक हज़ार करोड़ रुपया वहाँ खर्च किया था तेलंगाना और 400 करोड़ वहाँ तीनों दोनों स्टेट में, और जो सरकार चली गई। अब फिर ध्येय उद्देश्य अच्छा है, ये परेशानी जो आप कागजात मांग रहे हैं वो कागजात सुलभ कहाँ है? ऑनलाइन तो कागजात है नहीं। अब जब हम चार पीढ़ी से हम ज़मीन मेरे कब्जे में है, अब परिवार में हम बांट लिए, उसका कोई कागज़ ही नहीं बनाया है। तो अभी तो वंशावली में सबका कागज़ बनाना, फिर सबके नाम से रसीद कटवाना जरूरी ना होगा। आज तो जो लगान हम कटा रहे हैं रसीद, वो फिर कटाने के लिए जाते हैं तो वहाँ कर्मचारी पैसा मांग रहा है। कोई जो प्रॉपर रिस्पॉन्स करने वाला चाहिए, ये नहीं हो रहा है। अब अब यहाँ अभी तिलंगी उड़ाने के जैसे आप अभी उपाध्याय जी बता रहे हैं कि हर शुक्रवार को यहाँ समीक्षात्मक बैठक हो गई। ये सारे जो अधिकारी हैं ना सचिवालय में बैठे हुए हैं, इनको जा कर के जिलों में कैंप ऑफिस में जा कर के सतत निगरानी करें, मॉनिटरिंग करें। जैसे के के पाठक ने स्कूल शिक्षा में सुधार में पठन पाठन के लिए जिस ढंग से मॉनिटरिंग की थी, सच पूछिए आज सारे कैंप ऑफिस जो बने हैं ना, उसके काम काज जनता का जो प्रॉब्लम हो रहा है उसके निदान के लिए अधिकारी वहाँ जाए और उसकी समस्या को रिस्पॉन्स करे, एड्रेस करे और समाधान की पहल करे। तब तो ये बहुत सरल तरीके से जितना ही एंड क्राई हो रहा है, कोई प्रॉपर रिस्पॉन्स देने के लिए या प्रोएक्टिव अप्रोच नहीं है तो लोग भुगत रहे हैं। अब कोई विदेश में बैठा है या दिल्ली में बैठा व्यक्ति जो ज़मीन का मालिक है, क्या वहीं से बैठे उसका सर्वे हो जाएगा? अंतः सर्वे के लिए स्पॉट पर जाएगा अमीन। अब वो कागज़ में जैसे आपके पास, फिर वही मैं बात कर रहा हूँ, दो कट्ठा ज़मीन आप कागज़ दिखा रहा है और आपके जिम्मे में है ढाई कट्ठा। पिछले दिनों ज़मीन की कीमत नहीं है तो बहुत सारा सरकारी ज़मीन, आहार, पैन, डगर, ये सारी ज़मीन लोगों ने अपने जिम्मे कर लिया है। लाखों की संख्या में तालाब थे, आज उसका अस्तित्व खत्म हो गया। जो ज़मीन खेती की ज़मीन थी आवासीय हो गया, कमर्शियल हो गया। इसके बारे में भी चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने डिपार्टमेंट से अनुरोध किया था कि आप उसकी भी एक कैटेगरी बनाइए, उसका भी उल्लेख करके उसका भी आप सर्वे में दीजिएगा ना। अभी तो आप खेत का कर रहे हैं तो जो कमर्शियल एरिया है, व्यवसायिक एरिया है, उसका भी तो आपकी जो इंडस्ट्री का एरिया है, ग्रामीण क्षेत्र में जो सभी पाँच सौ चौंतीस अंचल में जब आप इस सर्वे का काम शुरू किए हैं तो लाइन का भी तो कुछ करना ना होगा।
हम्म।
इसलिए मैं मानता हूँ कि जो संपूर्ण बिहार में जो एक टारगेट रखा गया और हड़बड़ी में जैसे कहते हैं ना कि ये फोटो युक्त मतदाता सूची बनी तो उसमें जनता का बहुत सारा जब सेंट परसेंट के लिए कमीशन ने दबाव डाला था ना तो जिसकी मतदाता सूची में नाम थी उसको जो लोग का रिस्पॉन्स नहीं बना, सबका नाम ही हटा दिया गया था।
हम्म।
जितने लोगों का फ़ोटो लगा हुआ था और प्रशासन ने रिपोर्ट कर दी कि वह सेंट परसेंट हो गया और लाखों की संख्या में लोगों के नाम काट दिए गए। ये जो कुछ टाइम दे करके टाइम फ्रेम में हर जगह जैसे आप बीस से शुरू किए थे तो बीस जिलों में क्यों नहीं पूरा हुआ?
हम्म।
कहीं नहीं पूरा हुआ। और अब आप अड़तीस जिलों में कह रहे हैं कि जुलाई अगस्त इस साल भर में हम पूरा कर देंगे। मुझे लगता है यह असंभव है असंभव है। और फिर इसके चलते इस सरकार को जिस तरह से आंध्रा और तेलंगाना में खामियाजा बहुत सत्ता चली गई, नीतीश कुमार ने एक बड़ी राजनीतिक जोखिम लिया है।
हम्म।
आप अपने एडमिनिस्ट्रेशन को उस हिसाब से प्रोएक्टिव बनाइए, पारदर्शी व्यवस्था हुए, आपका ध्येय उद्देश्य अच्छा है। कौन कहेगा कि शराबबंदी गलत काम हुआ है? शराब तो एक बुरी लत है, लेकिन आपका जो लागू करने का मैकेनिज्म क्या था? क्या शराबबंदी बिहार में मजाक बन के रह गया है? क्या शराब होम डिलीवरी हो रही है? किसी से बात छिपी है क्या? खजाने को ही पंद्रह सोलह हजार करोड़ का भी एक अनुमान है, लॉस हो रहा है।
हम्म।
2016 में अप्रैल से ये लागू हुआ था, उस समय छः हज़ार करोड़ रुपए का रेवेन्यू आता था।
हम्म।
आज तो आठ साल के बाद वो कम से कम दूना हो गया होता। अब पच्चीस हज़ार करोड़ से अधिक का कालो का कारा कारोबार आपने अब ये शुरू कर दिया, ये फिर सर्वे का काम अच्छा किया आप। आप इसको एक परमानेंट पीस हो जाए, भूमि का विवाद सेटल हो जाए, ये काम तो आपका ध्येय कौन कहेगा कि गलत है। लेकिन इसके चलते जिस ढंग से आपकी प्रशासनिक तैयारी होनी चाहिए थी वो नहीं हो पाई।
वो नहीं हो पाई।
और फिर टाइम नहीं है, जितना टाइम में आप कह रहे हैं इसको वैसे ही होगा। फिर देखिएगा कि ये जो मुख्यमंत्री ने कहा है कि ये इसको चुनाव में के पहले हो जाए, उनकी सदीक्षा हो सकती है। ये पूरा होने से रहा, ये पूरा करने के चक्कर में जो जनता में क्षोभ आक्रोश अभी दिख रहा है।
हम्म।
अब तो आप सुनेंगे अभी कि कितने जगह शिविर ऑफिस में या स्पॉट पर वहाँ लॉ एंड ऑर्डर का प्रॉब्लम हो सकता है, जो मैं देख रहा हूँ।
नहीं, लोग आक्रोशित हैं और लाइनें लगी हैं ना अभी अंदर।
अभी पिछली ही पिछली ही बार रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने बजाबता ये जय सिंह वहाँ थे ना अधिकारी, अभी है कि ट्रांसफ़र हो गया है।
हम्म। अभी हैं। हम्म।
अब उन्होंने चिट्ठी लिखी थी सारे डीएमएसपी को कि सभी लोग जो वहाँ इस सर्वे के काम में दिए गए हैं, सारे स्टाफ को आप सुरक्षा कर्मी दीजिए। उनके सुरक्षा का भी सवाल हो गया है। सब जगह शिविर के लिए अभी एक एक लाख रुपया सफाई के लिए किस किस के लिए खर्च तो सरकार कर रही है, लेकिन फिर मैं कहता हूँ इसकी जितनी मुकम्मल तैयारी चाहिए थी, अब पर्याप्त समय चाहिए, कोई एक दिन का काम नहीं है ज़मीन का विवाद को सुलझा लेना, रिकॉर्ड को अपडेट करना, सर्वे का काम करके पूरा आप नया खतियान ही बनेगा।
हम्म।
अभी तो कर रहे हैं कि भाई कहाँ एक गांव का आप रेवेन्यू विलेज लेते हैं तो कहीं 500 खेसरा है, कहीं हज़ार खेसरा है, कहीं एक एक रेवेन्यू विलेज में 5000 खेसरा है।
चलिए अंत में अंत में एक सवाल लेंगे आपसे कि एक चर्चाएं जो हैं जो खूब उठी है, अब वो कितना सच कितना झूठ, हालांकि सरकार की तरफ से तो इस पर सफाई आ गई है। चर्चा ये है कि क्या जमीन सर्वे को लेकर के जो कोहरा मचा है, Nitish सरकार जमीन सर्वे पूरा होने से पहले सर्वे को रोक देगी, इस बात में कितनी सच्चाई है, क्या लगता है आपको?
नहीं देखिए, वो वो रुकने वाले नहीं है। देखिए, कई हम तो पहले भी कहे ना कि जातीय गणना की बात कहे, शराबबंदी की बात कहे, स्मार्ट प्रीपेड मीटर की बात कहे, तमाम तरह की बात हुई। सरकार रोल बैक कैसे करेगी, क्यों करेगी? ये देखिए, आपके बेहतरी के लिए मैसेज आप डिलीवर करिए। आप बुद्धिजीवी हैं, आप पत्रकार हैं, आप जो है सो शिक्षाविद हैं, आप जो है सो जानकार हैं, तो आप मैसेज बेहतर डिलीवर करिए। हाँ, जो तकनीकी रूप से कहीं खामियां हैं उसको भी उजागर करिए और बताइए। सरकार उसको देखिए, उसको फ्लेक्सिबल करे, लचीला बनाए, तभी जाकर के मैक्सिमम लोग इसका इससे लाभान्वित हो सकेंगे। अभी देखिए, सरकार ने रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने एक ताजा आदेश एक जारी किया है, उसमें बहुत बड़ी बात है। जैसे हम बताया ना कि चार बजे जो मीटिंग प्रत्येक वीक में होगी, नंबर एक। आज अब जैसे बात कही जा रही है कि जमीन मालिकों के हित में यह काम हो रहा है, किसी की सर्वे की प्रक्रिया में मात्र दो कागजात, दो दस्तावेज आपको देने पड़ेंगे, एक नक्शा और खतियान। इसके आधार पर किसी, और सरकार की मंशा है किसी को बेदखल नहीं करना है, यह थोड़ी है कि आपकी जमीन को आपका दूसरे तीसरे के नाम पर कर देगा। तो स्पष्ट आदेश है, इस बात को समझिए यहाँ पर। और यहाँ इसके लिए आपको निकट के बंदोबस्त कार्यालय से संपर्क आपको करना है, इधर उधर नहीं जाना।
लेकिन उस कार्यालय में भीड़ है, लंबी कतारें लगी, इतना आसान नहीं है।
देखिए, निश्चित रूप से भीड़ भीड़ तो लगेगी ही। यहाँ तो एक आदमी अगर चला तो उसके पीछे हुआ हुआ करके पूरा लोग चल पड़ता है। अरे थोड़ा सा तो आप अपना आईक्यू इस्तेमाल करिए, ही तो बिहार के लोगों में यह कमी है। देखिए, हम अपने प्रदेश की बात हम कह रहे हैं, ये अब, अब मुखर होकर कह रहे हैं कि थोड़ा सा आप भी उसमें अपना एड ऑन करिए, उसमें थोड़ा सा बेहतरी के लिए काम करिए। सरकार ने आप कह भी रखा है कि क्या क्या चीज आपको देना है, देना है इसके लिए और क्या नहीं देना है, आवश्यक क्या है और आवश्यक क्या नहीं है। अब देखिए, जैसे क्या नहीं देना है यह भी हम बता देंगे, सरकार का स्पेसिफिक डायरेक्शन है, जितनी बात हम कह रहे हैं वह एकदम स्पष्ट है। अब इसमें थोड़ी परेशानी तो हो सकती है आपको, आपको पास में डॉक्यूमेंट्स अधूरा नहीं है, थोड़ा सा ही है, चिट्टा फटा भी है, फिर भी आप उसको अप्लाई करिए। अगर आपको सरकार रिजेक्ट करेगी, हटाएगी तब तो, लेकिन यहां तो पैनिक हो जाता है कि नहीं ऐसा नहीं ऐसा होगा, ऐसा नहीं ऐसा होगा। पहले से आप सोच लेते हैं और अच्छा नहीं सोचते हैं, बुरा ही सोचते हैं। तो बेहतर सोचिए, पॉजिटिव सोचिए और सरकार के कदम में कदम मिला के चलिए। अब देखिए, हम जो, जो बात कह रहे हैं कि आपको ये नहीं करना है, राजस्व रसीद की अद्यतन या ऑनलाइन प्रति आवश्यक नहीं है।
सिंपल है। अब आप चलिए किस्तवार प्रक्रम में अपने भूखंड पर आपकी उपस्थित, जैसे सर्वे करने जाएँगे आप, मान लीजिए आप बेंगलुरु में है, हैदराबाद में है, चेन्नई में है, कहीं पर है, आप अपनी जमीन पर मत रहिए, आपके परिवार के लोग, आपके प-, कोई भी आदमी A B C D Z उस जमीन पर खड़ा रहेगा जब सर्वे करने वाला जाएगा, सो that कि वह पहचान हो सके कि आप ही की वह जमीन है। ये देखिए फ्लेक्सिबिलिटी है, ये ये हम बता रहे हैं। अब खतिहान के स-, अ, के सच्ची प्रतिलिपि की आवश्यकता नहीं है। सच्ची प्रतिलिपि माने ओरिजिनल पेपर की आवश्यकता नहीं है, आपके पास जो है वो कर दीजिए। अब देखिए प्रपत्र तीन व में वंशावली पर संबंधित ग्राम पंचायत के प्रतिनिधि से आपको अटेस्ट कराने, हस्ताक्षर कराना भी आवश्यक नहीं है, यह भी एक बात को समझिए। अब आप चलिए प्रपत्र तीन वन, ए, वन, ए में आपको वंशावली पर कार्यपालक दंडाधिकारी नोटरी मजिस्ट्रेट के समक्ष शपथ करने की भी आवश्यकता नहीं। अब लीजिए, यह सब आवश्यक नहीं है, खामोखा इसको तूल दिया जा रहा है, बताया जा रहा है कि ये ये चीज आपके पास तो सिर्फ दो चीज आपको चाहिए, दो दस्तावेज चाहिए, मात्र दो, एकदम इसको समझ लीजिए। क्या चाहिए? नक्शा और खतियान, बस इतना ही तो चाहिए सर्वे की प्रक्रिया में। तो कितना देखिए लचीला फ्लेक्सिबल सरकार ने किया।
लेकिन एक परेशानी तो ये ना कि ज्यादातर लोगों के पास खतियान नहीं है अब।
हाँ, वो उसका कुछ भी तो होगा। अब देखिए आप इसको ऐसे चलिए, जैसे अरुण पांडे जी ने कहा कि पहले ब्रिटिश कालखंड में और ऐसे ऐसे हुआ, तो अब आप देखिए एक और आपके समस्या आपको हम बता दें, ये वो भी एक टेक्निकल है। कैथी लिपि में आपको दस्तावेज मिलेगा। कैथी लिपि के जानकार अब कितने लोग हैं? कैथी लिपि के जानकार आज की तारीख में पूरे देश में चलिए आप उठा करके उंगली पर गिन लीजिएगा। जैसे फ्रीडम फाइटर अब नहीं रहे, दो चार इन्हें गिने चुने लोग रहे, उसी तरह से कैथी लिपि के जानकार भी आपको गिने चुने हाथ पर मिलेंगे। तो वो अब वो कैथी लिपि में भी लिखा गया है। तो वह अब देखिए, यह उसके लिए भी सब सरल उपाय किया गया है, सरकार ने उसके लिए भी उपाय किया है। तो देखिए पॉजिटिव होकर के, हम तो पॉजिटिव होकर सोचते हैं और उसी दिशा में चल भी रहे हैं। तो सरकार निश्चित रूप से बेहतर कर रही है, इसमें हम लोग
कैथी लिपि में जो दस्तावेज है उसको आज की भाषा में समझने के लायक वो तो बनाना ना होगा।
हाँ बिल्कुल
तब वो कैथी पढ़ने वालों को जो ज़मीन मालिक है पहले अब उसको खोजना होगा।
बिल्कुल,
आप कोई दस्तावेज रखेंगे तो कैंप ऑफिस में ये नहीं कर रहा है, आप कागज़ दीजिएगा उसमें भी आपको है कि भाई उसको कोई दूसरा भी दावा करेगा। तो वो इसके लिए कैथी लिपि में बात ठीक है। अधिसंख्य पुराने आज से दस साल बीस साल पहले लिखता था कैथी लिपि में, अब उसको यहाँ जानकार नहीं है,
उससे भी पहले, उससे भी पहले, उससे भी पहले कैथी लिपि तो पहले का है।
अद्यतन देना होगा।
हाँ, अद्यतन देना होगा, उसके लिए भी व्यवस्था सरकार ने किया है। वो देखिए कि कैथी लिपि में अगर यदि कुछ लिखा हुआ है उसके लिए भी सरकार की ओर से व्यवस्था है, उसके लिए भी पढ़ने वाले बताए जा रहे हैं। तो ये देखिए सरकार निश्चित रूप से कर रही है, लेकिन अब हम लोग की एक मानसिकता भी है, देखिए थोड़ा सा निगेटिव थोड़ा सा पॉजिटिव ले, लेना पड़ेगा। हम लोग की मानसिकता भी है तुरंत में हाय तोपा तौबा और तुरंत में निगेटिव और तुरंत हाईकोर्ट का दरवाजा, कोर्ट का दरवाजा, तो यह सब थोड़ा सा पॉजिटिव रहिए। हमको लगता है कुछ ना कुछ सरकार बेहतर कर रही है, थोड़ा सा उम्मीद पाल के रखिए। अब देखिए स्मार्ट मीट, प्रीपेड को मीटर बोले कितना हंगामा, कितना झोल झाल हुआ, अब देखिए, लेकिन सबको तो लगाना पड़ रहा है।
अब क्या कर सके उस पर? तो ये इस बात को समझिए, ये तो डिजिटलाइज हो जाएगा तो बहुत अच्छा होगा, लेकिन हाँ इसमें ईमानदारी के साथ, कर्तव्य निष्ठा के साथ कर्मचारी भी, और ये टेबल के नीचे टेबल के ऊपर वाला जो मामला है वह नहीं हो, बस इतना ही है।
चलिए, तो आज जमीन सर्वे को लेकर के एक बड़ी विश्लेषण हो रही थी जिसमें हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार अरुण पांडे और रवि उपाध्याय सर थे। दोनों ने इस, इस मामले पर अपना विश्लेषण दिया है और आपका क्या कुछ राय है, आप क्या कुछ सोचते हैं, वीडियो में कमेंट बॉक्स में जरूर अपनी राय रखें। अनिकेत कुमार, बिहार तक, पटना।